गुड आफ्टरनून गाइस तो आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, मैं अपने फ्रिज को कैसे क्लीन करती हूँ या फिर जो सामान है उसको कैसे रखती हूँ, उसका एक छोटा सा वीडियो। वैसे आज जो है कुछ अलग भी करने का मन था, सुबह से जो है काम पूरा हो गया है, खाना बनाना, बेटी को खिलाना, नहलाना, उसके बाद जो है मैं जब फ्रिज जो है क्लीन करने बैठी तो सोची क्यों ना इसी का ही एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। तो जैसे कि मैंने दिखाया, मैंने पहले जो फ्रीज का वीडियो आप लोगों को बिफोर लुक दिखाया था वो एक्चुअली 12 बजे को मैंने लिया था वो वीडियो, क्योंकि मैं जब भी फ्रिज क्लीन करने बैठती हूँ ना, एक से दो घंटा पहले ना मैं फ्रिज जो है ऑफ कर देती हूँ, स्विच ऑफ करके जो प्लग पॉइंट है उसको खोल देती हूँ। तो उससे क्या होता है ना, जो इलेक्ट्रिक का प्रॉब्लम है वो उसका भी डर नहीं रहता है, ऊपर से जो फ्रीज़र में बर्फ़ जमा होता है वो भी गल जाता है, बर्फ़ तो क्लीन करने में भी आसानी होती है। तो पहले जो है मैंने एक बकेट ले लिया है, जैसा आपने देखा है। तो बकेट में जो है फ्रिज के डोर का जितना भी सामान रहता है वे रहता है वो मैं पहले निकाल लेती हूँ। उसके बाद जो मैं पहले फ्रीज को क्लीन करती हूँ, जैसा आप लोग देख पा रहे। और ये भी जो मैं क्लीन करूँगी ना, जो फ्रीज में जो ड्रॉयर होते हैं, जैसे एक का सॉस का, पानी के बोतल बोतल का, तो उसको भी मैं एक साथ नहीं निकालती हूँ, एक एक ड्रॉयर निकालती हूँ, फिर उसको पोंछती हूँ, फिर सेट करती हूँ, फिर एक ड्रॉयर निकालती हूँ। और मैं जो क्लीन कर रही हूँ मैं एक्चुअली वो प्लेन वाटर मैंने ले लिया है और उस पर जो है आज मैंने लेमन जूस और जो हम खाने वाला सोडा आता है ना मार्केट में, वो दिया है। कभी-कभी मैं विनेगर से भी करती हूँ, लेकिन आज घर में लेमन था तो मैंने विनेगर नहीं दिया है। और लेमन से अगर आप लोग फ्रीज के अंदर का जो ड्रॉयर रहता है वो साफ़ करते हैं ना, क्लीन करते, तो उससे क्या होता है ना, कोई भी बैक्टीरिया या फिर गंदे जो स्मेल आते हैं ना, हम फ्रिज से जो है सामान निकालने के टाइम पर जितना भी संभाल कर करें, कुछ ना कुछ अगर गिर जाता है और वो पोंछना या फिर क्लीन करना अगर भूल जाते हैं ना, तो बाहर पर जो है गंदा स्मेल आने लगता है, तो वो भी नहीं होता है। वैसे तो मैं हर एक हफ्ते में एक बार जो है फ्रीज को क्लीन, ऐसे डीप क्लीन करती हूँ, क्योंकि हम जब भी बाज़ार जाते कि तब उससे एक या दो दिन पहले हम लोग फ्रीज क्लीन कर लेते। उससे क्या होता है ना कि आगे बाज़ार जाने से पहले मुझे पता भी चलता है कि घर में अगर कोई वेजिटेबल रह जाता है तो वो भी मैं खरीदती नहीं हूँ। तो जैसा मैंने बताया, तो अभी क्लीन करने के यहाँ पर आ जाते। तो जैसा मैंने बताया एक एक ड्रॉयर में क्लीन कर रही हूँ और आप लोग देख ही पा रहे हैं। और उसको जो है पहले ड्रॉयर को सेट कर रही हूँ और उसके बाद जो है ड्रॉयर सेट करने के बाद मैं ड्रॉयर के जो जि, जिस ड्रॉयर में जो सामान रहता है वो भी सेट कर दूँगी। और यहाँ पर एक के ड्रॉयर पे आप देख पा रहे कि अंडे हैं। एक्चुअली वहाँ पर तीन जो हम रेगुलर अंडे खाते हैं ना, हम उसको शायद पोल्ट्री का अंडा बोलते हैं, तो वही हम लोग लाते हैं। लेकिन ये जो है तीन शायद डक का जो अंडा आता है वो था। तो क्योंकि मैं इन दोनों में मिला देती हूँ तो पहले ही मैंने वो तीन अंडा अलग रखा है ताकि वो दूसरे अंडों के साथ अगर मिल जाए तो मुझे याद रहे कि साइड में वो वाले अंडे रखे थे। और यहाँ पर ऊपर जो पैकेट आते हैं पाव भाजी, चाट मसाला, तो उसका पैकेट मैं पहले रख रही हूँ और उसके बाद जो है उसके बाद मैंने दिखाया एक प्लास्टिक के कटोरी में कुछ खुले पैकेट थे, तो वो रख रही हूँ क्योंकि हम जब भी छोटे-छोटे पैकेट लाते हैं ना मसाले के, तो वो एक्चुअली क्या होता है हम कट करते हैं, जितना लगता है यूज़ में आ जाता है वो तो ठीक है, उसके बाद जितना भी मसाला रहता है ना यहाँ वहाँ अगर रख देते काम के टाइम पर मिलता नहीं है वो अलग बात है, और वो ख़राब भी हो जाता है, तो वो सब जो है मैं एक जगह रख देती हूँ। और उसके बाद मैंने अंडा भी रख दिया है अंडे के ड्रॉयर में जितना आया है, सॉरी। और उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ मसाले हैं, होल मसाले या फिर जो पाउडर मसाले हैं वो, या फिर विनेगर, टोमेटो केचप और शायद ग्रीन चिली सॉस भी है वो रखा हुआ है, और जैम है, चॉकलेट सिरप है, तो वो सब रखती हूँ। और उसके नीचे जो है वहाँ पर भी मसाले ही रहते हैं। बेसिकली हम जो है पानी गर्मियों के टाइम पर ही रखते हैं, नहीं तो नहीं रखते। और अभी जो है मैं पहले क्लीन कर लूँगी जो हमारा फ्रीज़र रहता है ना उसके नीचे वाला ड्रॉयर, तो वहाँ पर क्योंकि मैं जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली एक साथ ही पूरे हफ्ते का पेस्ट कर लेती हूँ, तो शायद कुछ वहाँ पर गिरा था तो वो मैंने बेसिन में जाकर अच्छे से लिक्विड सोप से क्लीन किया। उसके बाद जो है वो वहाँ पर सेट कर दिया। और उस ड्रॉयर में मेरा वही पेस्ट, मसाले का पेस्ट या फिर पनीर, अगर एक्स्ट्रा बटर मैं कभी लाती हूँ वो, या फिर जो सैंडविच के बीच में देते, क्या कहते हैं यार उसको, भूल गई, जो स्लाइस आता है ना, हाँ चीज़ स्लाइस आता है वो रखती हूँ। और उसके नीचे वाले ड्रॉयर में रहता है मिल्क या फिर जो बटर हम यूज़ कर रहे हैं वो, और वो जो आप स्टील वाला टिफ़िन बॉक्स मैं अभी निकालूंगी उस उसके अंदर जो है हम जिस बटर को यूज़ करते हैं वो मैं खुला नहीं रखती हूँ, स्टील के टिफ़िन बॉक्स में रख देती हूँ। और जैसा कि आप देख पा रहे ड्रॉयर मैंने सेट करके वहाँ पर जो जो रहता है चीज़ या फिर पनीर वो सब रख दिया है और उसके सेकेंड ड्रॉयर को मैं भी साफ़ कर रही हूँ। और उस ड्रॉयर में आप आगे देखेंगे बहुत सारे टिफ़िन बॉक्सेस है। तो बेसिकली उस टिफ़िन बॉक्स में कोई बनाया हुआ यानी कि कुक किया हुआ खाना नहीं है। मैं जो हूँ सुबह क्योंकि मैं दो टाइम खाना बना, तीन टाइम एक्चुअली सुबह कभी कभी बना लेती हूँ आधा क्योंकि हस्बैंड ऑफ़िस जाते ऑफ़िस जाने से पहले खा कर जाते या फिर ब्रेकफास्ट में अगर कुछ वेजिटेबल लगता है तो वो सब मैं चॉप करके रखती हूँ। तो वही जो है काम के जल्दी में, जल्दी के लिए मैं चॉप कर लेती हूँ। आग, पहले वाले दिन रात को ही तो वो सब रखा है क्योंकि एक छोटी बच्ची को लेकर मुझे जो है सारा काम करना पड़ता है। और जब भी मैं वेजिटेबल चॉप करने बैठती हूँ ना, वो क्या करती है, सामने आकर बैठ जाती है, खड़ी रहती है। तो उसी वजह से मैं जो जितना भी हो सके मैं वेजिटेबल चॉप करके ही रखती हूँ। तो उसके वो अभी मैंने सेट कर लिया है और उसके सेकेंड ड्रॉयर में अभी मैं क्लीन कर रही हूँ और उसके बाद जो जिस वेजिटेबल जो एक ड्रॉयर रहता है उसको भी क्लीन करके मैंने रख दिया है। अभी जो है मुझे याद करके रखना पड़ेगा कि घर में क्या क्या वेजिटेबल अभी अवेलेबल है, क्योंकि हम लोग बाज़ार जाने वाले हैं एक से दो दिन के अंदर, जैसा मैंने बताया, इसलिए ही बेसिकली फ्रीज क्लीन कर रहा है और क्लीन हो रहा है। और मैं ऐसा ही करती हूँ, जिस दिन बाज़ार जाना होता है उससे एक से दो दिन पहले ऐसे ही क्लीन करती हूँ। तो अगर याद भी रहता है इससे। और वेजिटेबल जो है मैं अभी एक ही ड्रॉयर में रख दूँगी, उससे क्या होगा कि मुझे यहाँ बाहर ढूंढना नहीं पड़ेगा, सिर्फ वेजिटेबल ड्रॉयर निकालूँगी और वहीं से जो भी वेजिटेबल मुझे चाहिए वो एक साथ मिल जाएगा। तो वो ही अभी मैं देख देख रही हूँ और सेट कर रही हूँ कहाँ पर क्या रखना है। और जो पत्ते वाले सब्जी है जैसे कि धनिया पत्ता और प्याज पत्ता भी आता है तो वो भी घर में रखा था, वो सिर्फ जहाँ पर मैं वेजिटेबल रखी हूँ उससे ऊपर वाले ड्रॉयर में रखूँगी। और जो आप देख पा रहे एक हॉर्लिक्स का डब्बा जिस पे मैंने इससे पहले ग्रोसरी हॉल में दिखाया था, बड़ी मैंने लाया था, तो बड़ी अगर मैं बाहर रखूँगी ना तो उससे क्या उसमें क्या होता है ना, कुछ दिन बाद फंगस आ जाता है, तो वो मैं फ्रिज में रख देती हूँ। तो वही अभी जो है एक बार निकाल रही हूँ, एक बार बाहर कर रही हूँ। जो मुझे पहले चाहिए उसको ऊपर रखना पड़ेगा, जो ज़्यादा क्वांटिटी में है वो उसे नीचे रखना पड़ेगा। तो ऐसे ही मैं अभी रख रही हूँ सजाकर। और जो एक्स्ट्रा अंडा था उसको मैंने जो हॉर्लिक्स का बॉक्स है उसके पास वाले टिफ़िन बॉक्स में रख दिया है। और ये जो है मेरा फ्रिज अभी हो गया है क्लीन करना या फिर सामान जगह पर रखना हो गया है। और अभी जो है मैं फ्रीज़र क्लीन कर रही हूँ। और फ्रीज़र में बेसिकली कुछ भी अभी नहीं है क्योंकि बाज़ार अभी तक हम नहीं गए हैं। इस हफ़्ते हफ़्ते में हम एक बार ही बाज़ार जाते हैं और फ़िश वेजिटेबल उसी दिन लाते हैं। तो सिर्फ़ छोटे वाले जो पॉन्ड होते हैं ना, वो ही था। तो उसको मैंने पहले निकाल कर फिर क्योंकि एक घंटे पहले मैंने फ्रिज बंद करके रखा था तो आइस भी गल गया था, बर्फ़ गल गया था तो वो क्लीन करके मैंने फिर से वो छोटे वाले पॉन्ड का जो टिफ़िन बॉक्स है उसको रख कर अभी फ्रिज मैंने बंद कर दिया है और अभी जो है आउटसाइड फ्रिज का क्लीन हो रहा है। और ये जो है मुझे, क्योंकि मेरा घर जो है बहुत छोटा है और किचन के अंदर ही ये फ्रिज रहता है तो एक से दो दिन के अन, दो दिन में मुझे बाहर का जो फ्रिज का out area out of area है वो क्लीन करना ही पड़ता है। नहीं तो ऑयल जो है ना खाना बनाने के टाइम पर आप जितना भी एडजस्ट यूज़ करो, ऑयल जो है फ्रिज के ऊपर आकर जमा हो जाता है। और एक दिन, एक से दो दिन के अंदर अगर मैं ये ऑयल क्लीन नहीं करती हूँ ना तो बाद में जाकर क्या होता है कि इतना मोटा ऑयल आ जाता है ना कि वो साफ़ करने में बहुत परेशानी होती है। तो फ्रिज के ऊपर एक कपड़ा देकर मैं बेसिकली चीज़ें रखती हूँ। और यहाँ पर जो है एक मिक्सी मशीन, मिक्सी भी मेरा फ्रिज के ऊपर ही रहता है। तो काम करने के टाइम पर ना, मसाला पेस्ट करने के टाइम पर आसानी होती है, उतना लगता नहीं है। और वैसे तो मिक्सी मेरा उतना लगता नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर रहता है तो आसानी होती है। और क्योंकि जैसा मैंने बताया ऑयल आकर जो है वहीं पर चिपकता है फ्रिज के ऊपर, तो इसलिए मिक्सी को मैंने एक केक आता है ना मार्केट में, उसका एक पैकेट रहता है, उससे ढक कर रखा है ताकि वो मिक्सी जो है वो गंदा ना हो, ऑयल उसमें ज़्यादा ना आए। और इसके अलावा जो है फ्रिज के ऊपर मेरे जितने भी ड्राई फ्रूट्स के डब्बे हैं वो रहते हैं। इसके अलावा बेटी के थोड़े बहुत दवाई जैसे बुखार के, पेट दर्द की या फिर ठंडी की जो है दवाई भी वहाँ पर ही रहता है। साथ ही जो है मैं फ्रिज का आउटसाइड जो है अभी आप देख ही पा रहे, मैं कॉलिन से क्लीन करती हूँ। तो उससे क्या होता है ना, जो ऑयल जमा होता है उसको छुड़ाने में आसानी होती है और ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होता है, तो वो अच्छे से क्लीन हो जाता है वो ऑयल। तो अभी उस वही कर रही थी और बेटी जब देखिए मैंने ऑलिन ली, कॉलिन लिया है, सॉरी कॉलिन, तो उसको जो है वो स्प्रे करना बहुत पसंद है, तो वही वो मांगने आई है और इसीलिए जो है किस कर रही है कि जैसे हम लोग बोलते हैं ना मस्का लगा रही है ताकि मैं उसको वो दे दूँ। तो वही करते करते भी काम भी हो जाता है, बेटी को भी टाइम देना पड़ता है क्योंकि वो अकेले घर पे रहती है। और क्लीन करने के बाद जो है मैं पूरा सामान फिर से वहाँ पर लगाकर जो है प्लग पॉइंट लगाकर फ्रीज भी ऑन कर देती हूँ और उसके बाद जो है आप लोगों के साथ वही मैं शेयर कर रही हूँ। तो और वहाँ पर जो आप लोग फ़ोटो फ्रेम देखे वो एक्चुअली हमारे पहले एनिवर्सरी का फ़ोटो था। और यहाँ पर जैसा मैंने बताया, यहाँ पर है स्लाइस, क्या कहते हैं, चीज़ स्लाइस, बटर और यहाँ पर कटे हुए वेजिटेबल है टिफ़िन बॉक्सेस में। और ये लेमन मैंने रखा है क्योंकि फ्रिज में उससे गंदा स्मेल नहीं होता है। और वेजिटेबल है बहुत, पता नहीं जाएँगे या नहीं। यहाँ पर जो है कटे बहुत बड़े वाले पैकेट रखे जैसे बेसन या फिर चावल के आटे की, चावल के आटे की। तो ऐसा ही रहा। ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है। और अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं आगे आपसे एक नए व्लॉग में। तो आज के लिए इतना ही, बाय।